है उसको भेजा है शोदा हीरामनी रहमान ने। Sir I am able to maintain a certain speed during exams, speed is not a matter to me, but sir but my accuracy in biology is not being maintained. I make around 7 to 8 question wrong in biology in test. Sir please suggest what should I do to increase my accuracy. Shweta ने लिखा है कि उनकी, उनको स्पीड का इशू नहीं है, वो अपनी स्पीड को जब टेस्ट होता है, ऑल इंडिया टेस्ट होता है वीकेंड में, तो वो अपनी स्पीड को तो मेंटेन कर लेती है, लेकिन बायोलॉजी में उनके 7 से 8 क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। लेकिन बेटा श्वेता, आपने फिजिक्स और केमिस्ट्री के बारे में ये बात नहीं लिखी है, तो क्या मैं मान लूँ कि फिजिक्स और केमिस्ट्री में आप क्वेश्चन गलत नहीं करती है? क्लियर? और आप, आपने ये लिखा है कि सर एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए। देखो बेटा, जब कभी हम स्पीड को मेंटेन करते हैं तो कई बार हम जो है क्वेश्चंस को ठीक से पढ़ नहीं पाते हैं। क्वेश्चंस में थोड़ा सा नॉट लिखा है, मोस्ट प्रोबेबली मोस्टली लिखा है, जनरली लिखा है, तो उससे बायोलॉजी के क्वेश्चन का मतलब कई बार चेंज हो जाता है। बायोलॉजी जब biomentors में पढ़ाई जाती है तो आपको बायोलॉजी को महसूस करवाया जाता है, बायोलॉजी को, को कोर में जाकर यानी डेप्थ में जाकर पढ़ाया जाता है, ताकि आप कभी भी कॉन्सेप्चुअल गलती ना करें आप। तो जब आप हम बहुत सारा याद करके कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, तो हमसे 7 से 8 मिस्टेक होने की संभावनाएँ 90 क्वेश्चन में होती है, क्योंकि हमने याद किया होता है। क्वेश्चन थोड़ा भी ट्विस्टेड होगा तो हम गलती कर बैठेंगे, लेकिन जब हमने अच्छे से समझा होगा तो वहाँ पर गलती बेटा नहीं होगा। और आपको यदि अपनी एक्यूरेसी बढ़ानी है तो आपको हर डीपीएस को एक मॉक टेस्ट के समान, डीपीएस को मॉक टेस्ट को आपको जो है एग्जाम समझना होगा। आप उसे बार-बार लगाइए। आप मेन टेस्ट के पहले जो है खूब सारे क्वेश्चन एमसीक्यू लगाइए, चाहे आप बुकलेट का इस्तेमाल करें आप उसके लिए, चाहे आप डीपीएस का इस्तेमाल करें आप उसके लिए। तो आप जब मल्टीपल क्वेश्चंस लगाएँगे और कम टाइम में लगाइए उसको, टाइम अपना थोड़ा और रिड्यूस कीजिए ताकि आप जल, ज, आप रिफ्लेक्सली कौन सी गलती करती हैं उनको नोट डाउन कीजिए, एक रजिस्टर में नोट डाउन कीजिए कि मैंने इस तरह के क्वेश्चन में ये वाली गलती की थी। आप पाएँगी कि आप जो सेवन टू एट, सात से आठ जो मिस्टेक आप कर रही हैं उनमें से अधिकांश मिस्टेक ऐसी हैं जो सिली मिस्टेक है। और देखो बेटा मैं क्लियर कर दूँ, कोई बड़ी कॉन्सेप्चुअल गलती होगी ना तो उसको हम झट से ठीक कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट ठीक गलती ठीक के। लेकिन जो सिली मिस्टेक होती है ना वो हैबिट का हिस्सा होती है, हमारी आदत बन जाती है। तो उन आदतों को दूर करने का तरीका यही है कि हम उनको पहचानें और इस बात का विशेष ध्यान रखें कि अगली बार वो गलती ना हो, ठीक है। तो जस्ट प्रैक्टिस मोर, उससे आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी। और प्लीज गलती करने के बाद गलती क्यों हुई है उसका कारण जरूर लिखिए एक लाइन में कि ये गलती मुझसे इस कारण से हुई है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं यहाँ पे। सेकंड क्वेश्चन है sir after the whole chapter completes please mix all PDF and upload a single PDF of this chapter in topic section के। अब बड़ा अच्छा सजेशन दिया अमित कुमार साहू ने। उन्होंने कहा है कि जो भी आप क्लास नोट्स देते हैं उन सभी क्लास नोट्स को आप जो है चैप्टर पूरा होने के बाद एक साथ कर दें आप उनको, और एक साथ करके एक सिंगल पीडीएफ आप अपलोड कर दें ताकि हमको जो है वो बार बार अलग अलग जगह जाकर ना खोलना पड़े। तो मैं इस बारे में अपनी टेक्निकल टीम को गाइड करूंगा, मैं उनको बोलूंगा कि आप जितने भी, क्योंकि देखो क्या था, हर एक क्या होता है कि जब हम एक मोटा सा फाइल अपलोड करते हैं, सुनो बेटा साइकोलॉजी, जब हम आ, मतलब आप देखेंगे हर क्लास नोट्स में तीन चार पन्ने, टू टू बायोलॉजी में टू से थ्री पेजेस होते हैं, तो यदि उसके दस लेक्चर लगे तो तीस चालीस पेज हो गए आपके, ठीक है, उस चैप्टर टॉपिक के थर्टी फोर्टी पेज हो गए, तो वो इकट्ठा जो होता है ना कई बार हमको जो है वो थोड़ा बल्क लगता है। लेकिन आपका सेशन आपकी कंफर्ट के लिए मुझे लगता है कि बच्चे जो मांग रहे हैं, बच्चों को जो बेहतर लग रहा है, हमें उसके लिए काम करना चाहिए। तो ये सजेशन मैं जो है वो अपनी टीम तक पहुंचा दूंगा। यदि मेरा कोई टीम मेंबर इस वीडियो को देख रहे हैं इस समय लाइव, तो प्लीज नोट कर लीजिए इसको, मयूरी मैडम इसको नोट कर लीजिए कि हमको बच्चों को टॉपिक वाइज पीडीएफ जो है वो अपलोड कर देना है टॉपिक सेक्शन के अंदर के। और दूसरी बात यह है कि हाँ, हर एक पेज में आपने देखा होगा एक क्यूआर कोड होता है, ताकि कभी कोई डाउट हो, कोई संदेह हो, आपको कोई चीज समझ में नहीं आ रही हो या कोई चीज में आपको लगता हो कुछ गलत हो गया, प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो आप वो क्यूआर कोड को स्कैन करके हम प्रॉब्लम को टीचर को भेज सकते हैं, ठीक है ना।